दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाला है कि किस तरीके से आप आपका Facebook आईडी को डिलीट कर सकते हो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो Facebook Account Delete करने का तरीका बता रहा हूँ, ये बिल्कुल नया तरीका है 2024 का। तो कृपया दोस्तों आप इस वीडियो को बिना स्किप करके पूरा एंड तक वॉच कीजिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को Facebook Account Delete करने का सबसे आसान तरीका बताने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप Facebook Account Delete करने का नया तरीका नहीं जानते हो तो दोस्तों आप इस वीडियो को बिना स्किप करके पूरा एंड तक वॉच कीजिए। अगर आप हमारा चैनल पर पहली बार आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह का और भी हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए। तो दोस्तों चलिए बिना टाइम गवा के इस वीडियो को यहीं से शुरू करते हैं। तो दोस्तों Facebook Account Delete करने के लिए सबसे पहले आपका मोबाइल का जो Facebook है इसमें आपको चले जाना है। जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो Facebook का प्रोफाइल है उसके अंदर चले जाना है। तो आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो इस सेटिंग का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से आपका सामने एक पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको अकाउंट सेंटर करके एक ऑप्शन दिखाई देगा और नीचे आपको see more in account center करके एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद फिर से आपका सामने एक नया पेज ओपन होगा। तो आपको यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स करके जो ऑप्शन है इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल्स का पेज ओपन हो जाएगा। जाने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल करके। तो इस अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर फिर से और एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन। तो इस डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका सामने Facebook का अकाउंट और इंस्टाग्राम का अकाउंट शो हो जाएगा। तो आप अगर आपका Facebook का अकाउंट को डिलीट करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर आपका Facebook का अकाउंट का ऊपर क्लिक करना है। तो सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देगा, डीएक्टिवेट अकाउंट और डिलीट अकाउंट का। तो आपको यहाँ पर डिलीट अकाउंट का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। करके यहाँ पर आपको कंटिन्यू का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो डिलीट अकाउंट का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका सामने एक फिर से नया पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर रीजन देना है किस लिए आप आपका Facebook अकाउंट को डिलीट कर रहे हो। तो आप यहाँ पर कोई भी एक रीजन को सिलेक्ट करके यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना। तो क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से प्राइवेसी ऑन Facebook का नया पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर फिर से आपको कंटिन्यू का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो परमानेंट अकाउंट डिलीट का एक नया पेज ओपन हो गया है।
तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है और आपको फिर से यहाँ पर कंटिन्यू करके एक ऑप्शन दिख जाएगा। तो इस कंटिन्यू का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों कंटिन्यू का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका जो Facebook का पासवर्ड है वो यहाँ पर देने के लिए मांगेगा। तो आपका जो फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड है तो उसको यहाँ पर डाल के आपको कंटिन्यू का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो कंटिन्यू ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद फिर से आपका सामने एक ऑप्शन आ जाएगा कॉन्फर्म डिलीट का। तो उस कॉन्फर्म डिलीट का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो कॉन्फर्म डिलीट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका जो फेसबुक अकाउंट है वो परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों एक बात आपको ध्यान से रखना है कि आपका जो फेसबुक का अकाउंट है वो एक महीने के अंदर आपको एक बार भी लॉगिन नहीं करना है, वरना आपका फेसबुक का अकाउंट डिलीट नहीं होगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपका जो फेसबुक का अकाउंट है वो परमानेंटली डिलीट कर सकते हो। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को भी लाइक कर देना और इसी तरह का हेल्पफुल वीडियोस और भी देखने के लिए चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ अगला कोई नया वीडियो लेके। जय हिंद।